हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है Chrysophytes. फर्स्ट ऑफ ऑल ये देखते हैं कि Chrysophytes होते क्या हैं। तो जो Chrysophytes है वो प्रोटिस्टा किंगडम से बिलोंग करते हैं। तो फिर ये प्रोटिस्टा किंगडम में कौन-कौन होते हैं जिसका बॉडी एक ही सेल का बना है, सिंगल सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस है, उसको क्या बोला जाता है? प्रोटिस्टा। तो प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर किसको इंक्लूड करा गया है? Single celled organism, single celled organism और साथ ही साथ जिसका न्यूक्लियस वेल डेवलप हो, मतलब यूकैरियोट्स हो, यूकैरियोट्स के अंदर वेल डेवलप सेल होता है। तो प्रोटिस्टा मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म जो सिंगल सेल्ड है और यूकैरियोट्स है, एक ही सेल के बने हैं और उसका न्यूक्लियस जो है वो कैसा है? वेल डिफाइंड है। Chrysophytes जो है वो प्रोटिस्टा किंगडम से बिलोंग करते हैं और इसके अंदर Chrysophytes नाम का फाइलम है। प्रोटिस्टा किंगडम है और Chrysophytes उसके अंदर इंक्लूड हुआ एक फाइलम है। फाइलम वही क्या है? डिवीजन है। अब Chrysophytes जो है उनको Golden algae भी कहा जाता है। Chrysophytes मोस्टली क्या होते हैं? यूनिसेल्यूलर होते हैं। कहाँ पे पाए जाते हैं Chrysophytes? तो वो मरीन वाटर, फ्रेश वाटर दोनों जगह पे पाए जाते हैं। अब मैंने बोला Chrysophytes को दूसरे कौन से नाम से जानते हैं? Golden algae के नाम से जानते हैं। कैसे? क्योंकि देखो ये गोल्डन कलर जैसा दिखता है, ये जो पिक्चर है वो देखो। और ये जो है वो एल्गी क्यों बोला है? क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। मोस्टली Chrysophytes जो होते हैं वो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, इसीलिए उनको क्या कहा जाता है? इसीलिए उनको एल्गी नाम से भी कहा गया है। क्यों? क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस करते हैं और एल्गी की तरह वाटर में फैलते हैं। तो यहाँ पे हमें कितना पता लगा, Chrysophytes से वो प्रोटिस्टा किंगडम से बिलोंग करते हैं। Chrysophytes का दूसरा नाम Golden algae है। नॉर्मली ये यूनिसेल्यूलर होते हैं, ये मरीन वाटर और फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है ये Chrysophytes क्या है? तो ये एक फाइलम है। प्रोटिस्टा क्या है? किंगडम है, जबकि इस किंगडम के अंदर ये Chrysophytes एक फाइलम आया हुआ है और इस Chrysophytes के अंदर अराउंड 1200 स्पीसीज को इंक्लूड करा गया है। अब इतनी सारी स्पीसीज है तो थोड़े-थोड़े वेरिएशंस तो होंगे। तो ये जो 1200 स्पीसीज है उसमें से ऑलमोस्ट ऐसी स्पीसीज है जिसके पास फ्लेजेला है, मतलब ऐसे यहाँ पे फ्लेजेला होती है।
अब इस फ्लैजेला की वजह से वो पानी के अंदर मूव कर सकते हैं। अब ऐसा नहीं बोल सकते कि सारे के सारे Chrysophytes के अंदर फ्लैजेला प्रेजेंट होती है। क्यों? क्योंकि Chrysophytes के अंदर इतनी सारी स्पीसीज है तो कोई कोई स्पीसीज ऐसी भी होगी जिसके अंदर फ्लैजेला ना भी हो, जैसे कि Diatoms के अंदर फ्लैजेला नहीं होता है। अब ये जो Chrysophytes है वो उसके अंदर कोई कोई ऐसी स्पीसीज भी है, Chrysophytes के अंदर कोई कोई ऐसी स्पीसीज भी है जिसकी सेल वॉल में सिलिका प्रेजेंट है, मतलब उसकी सेल वॉल के अंदर सिलिका प्रेजेंट होता है, ऐसी भी Chrysophytes होते हैं। अब नेक्स्ट, ये यहाँ पे ये जो Chrysophytes है वो किस किंगडम से बिलोंग करते हैं? प्रोटिस्टा किंगडम से बिलोंग करते हैं। और क्राइसोफाइट क्या है? एक टाइप का फाइलम है और ये फाइलम के अंदर बहुत सारे क्लास होंगे, ठीक है। तो कौन कौन से क्लास है? बेसिलेरियोफाइसिए, क्राइसोफाइसिए और जेंथोफाइसिए। ये तीन क्लासेस जो है, ये तीन कैटेगरीज होती है किसकी? Chrysophytes की। तो Chrysophytes के अंदर कौन कौन से मेजर कौन कौन से क्लास है? बेसिलेरियोफाइसिए, क्राइसोफाइसिए और जेंथोफाइसिए। अब यहाँ पे मोस्ट इम्पोर्टेंट बेस, बेसिलेरियोफाइसिए जो है उसका हम एग्जाम्पल देखेंगे Diatoms, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। और क्राइसोफाइसिए को हम गोल्डन ब्राउन एल्गी या तो डेस्मिक्स कहते हैं। और जेंथोफाइसिए के अंदर किसके बारे में बात होती है? येलो ग्रीन एल्गी के बारे में। नेक्स्ट, तो Chrysophytes जो है उसके अंदर हमने क्या क्या देखा, उस वो कहाँ पे मिलते हैं? फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं और मरीन वाटर में भी पाए जाते हैं और मॉइस्ट सोइल, सॉइल में भी प्रेजेंट हो सकते हैं। अब मैंने क्या बोला था, मोस्टली ऐसे Chrysophytes है जो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। तो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, इससे क्या पता लगा कि उनके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा, मतलब पिगमेंट्स प्रेजेंट होंगे। तो Chrysophytes के अंदर कौन-कौन से पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं? तो normally chlorophyll A, chlorophyll C, carotene और फ्यूकोजेंथिन प्रेजेंट हो सकता है। अब इतनी सारी स्पीसीज है तो किसी में सेल्यूलोज होता है, साथ में सिलिका भी प्रेजेंट होती है, हेमीसेल्यूलोज की बनी हुई सेल वॉल भी होती है। तो ये हो गया Chrysophytes का इंट्रोडक्शन। ये तो Chrysophytes के अंदर क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, तो यहाँ से देखते हैं कि जो Chrysophytes है वो क्या है, प्रोटिस्टा किंगडम से बिलोंग करता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट। दूसरा, उसको Golden algae भी कहा जाता है। तीसरा पॉइंट है कि वो यूनिसेल्यूलर होते हैं मोस्टली।
फोर्थ पॉइंट कि वो मरीन वाटर और फ्रेश वाटर दोनों में पाए जाते हैं। Chrysophytes के अंदर अप्रोक्स 1200 स्पीसीज को इंक्लूड करा गया है। उसमें से थोड़ी थोड़ी स्पीसीज ऐसी थी जिसके अंदर फ्लेजेला नहीं थी और ऑलमोस्ट स्पीसीज ऐसी थी जिसके अंदर फ्लेजेला प्रेजेंट होती है, जिसकी वजह से वो पानी के अंदर मूव कर सकते हैं। कोई कोई स्पीसीज ऐसी भी है Chrysophytes की जिसकी सेल वॉल के अंदर सिलिका प्रेजेंट होता है। और अभी हमने क्या देखा कि प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर एक फाइलम है Chrysophytes, और ये जो फाइलम है उसके अंदर मेन तीन क्लास है। एक बेसिलेरियोफाइसिए, दूसरा क्लास है क्राइसोफाइसिए और तीसरा जो क्लास है वो कौन सा है, जेंथोफाइसिए। तो अभी हम क्या पढ़ने वाले हैं, क्राइसोफाइट का ये जो पहला ये जो क्लास है ना बेसिलेरियोफाइसिए, उसको पढ़ेंगे। तो उसके अंदर किसको पढ़ना है हमको, Diatoms को पढ़ना है। तो यहाँ पे देखते हैं Diatoms क्या है। तो Diatoms से वो क्राइसोफाइट डिवीजन से बिलोंग करते हैं और कौन से क्लास से बिलोंग करते हैं, बेसिलेरियोफाइसिए से बिलोंग करते हैं Diatoms. ये क्या है, तो ये प्लांट लाइक प्रोटिस्ट है। प्रोटिस्ट मतलब ये एक टाइप का प्रोटिस्टा है और प्रोटिस्टा किसको कहा जाता है, जो सिंगल सेल का बना है और उसके अंदर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस प्रेजेंट है। और प्लांट लाइक क्यों कहा गया है, देखो ये वाटर की सरफेस पे ऐसे फैलता है, प्लांट लाइक एल्गी लाइक होता है, ठीक है। और Diatoms क्या है, सिंगल सेल्ड एल्गी भी कहा जाता है। क्यों एल्गी, ये है प्रोटिस्टा बट वो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं और वाटर की सरफेस पे एल्गी की तरह पूरे दिखते हैं, उसकी वजह से Diatoms को सिंगल सेल्ड एल्गी भी कहा जाता है। ये यूनिसेल्यूलर होते हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट कि Diatoms में फ्लेजेला नहीं पाई जाती है। ये जो फोटो है, ये फोटो वो रियल में वो कैसा दिखता है उसकी है, और अगर माइक्रोस्कोप में देखें तो वो कैसे ऐसे दिखते हैं। नेक्स्ट लेते हैं Diatoms जो होती है, Diatoms का जो डायामीटर या लेंथ कितना होता है, अप्रोक्स 20 टू 200 माइक्रोमीटर हो सकता है और कभी-कभी वो 2 मिलीमीटर लॉन्ग भी हो सकते हैं। ये जो है ये एक Diatoms का डायग्राम है। नेक्स्ट, ये जो Diatoms है वो स्ट्रिक्टली फोटो ऑटोट्रोपिक है, मतलब वो लाइट का यूज करके अपना फूड प्रोडक्शन करते हैं, बट वो साथ ही में फैकल्टेटिव केमो ऑर्गेनोट्रॉप भी है। क्यों फैकल्टेटिव केमो ऑर्गेनोट्रॉप? वो है तो फोटो ऑटोट्रॉफिक, मतलब खाना अपना खुद बनाते हैं सनलाइट का यूज करके, कोई भी लाइट सोर्स मिलना चाहिए एज ए एनर्जी सोर्स, ठीक है। बट अगर लाइट की एब्सेंस है तो वो कोई भी ऑर्गेनिक कार्बन के सोर्स में से अपना फूड प्रोडक्शन कर सकते हैं, अपनी एनर्जी ले सकते हैं। इसीलिए उनको क्या बोला? केमो ऑर्गेनोट्रॉप्स। केमो ऑर्गेनोट्रॉप्स क्यों बोला? क्योंकि लाइट की एब्सेंस में वो अपना जो फूड है वो विदाउट लाइट बना सकते हैं। कैसे? कोई भी कार्बन सोर्स का यूज करके। अब यहाँ पे वर्ड दिया है ऑर्गेनिक कार्बन, तो ऑर्गेनिक कार्बन का मतलब क्या होता है? तो ऑर्गेनिक कार्बन मतलब ऐसा कार्बन जो या तो हाइड्रोजन से जुड़ा है, या कार्बन नाइट्रोजन से जुड़ा है, या तो कार्बन ऑक्सीजन से बॉन्ड बना रहा है, ठीक है। तो उसको क्या बोल सकते हैं हम? ऑर्गेनिक कार्बन बोल सकते हैं। ऑर्गेनिक कार्बन किसको कहा जाता है? तो कार्बोहाइड्रेट जो है, कार्बोहाइड्रेट है, फिर हम ले सकते हैं कि प्रोटीन्स है, तो ये सब क्या है? ऑर्गेनिक कार्बन से बने हुए स्ट्रक्चर है। क्यों? क्योंकि ये कार्बोहाइड्रेट है, किसका बना है? कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है, तो ऐसे सारे स्ट्रक्चर्स को हम क्या बोलते हैं? ऑर्गेनिक कार्बन से बने हुए स्ट्रक्चर। ऑर्गेनिक कार्बन मतलब कार्बन हाइड्रोजन से या कार्बन नाइट्रोजन से या ऑक्सीजन से बाउंड करता है, तो हम उसको ऑर्गेनिक कार्बन कहते हैं। और नेक्स्ट Diatoms जो है वो कहाँ पे पाए जाते हैं? फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं और ओशियन में भी पाए जाते हैं, और ये मॉइस्ट सॉइल में भी पाए जाते हैं। ये वाटर की सरफेस के ऊपर फ्लोट भी कर सकते हैं Diatoms, और वो बॉटम पार्ट्स में भी मिल सकते हैं, मतलब वो ओशियन के बॉटम पार्ट्स में भी पाए जाते हैं, या तो लेक के बॉटम पार्ट में भी रह सकते हैं और फ्री फ्लोट, फ्री फ्लोटिंग भी कर सकते हैं। तो ये फ्लोट किसकी वजह से कर सकते हैं? क्योंकि उसके अंदर जो लिपिड होता है वो लाइट वेट वाला होता है, कम वजन वाले लिपिड की प्रेजेंस की वजह से वो पानी के ऊपर फ्रीली फ्लोट कर सकते हैं। और प्लस उसके पास म्यूसिलेज होता है। म्यूस स्ट्रक्चर, Diatoms का स्ट्रक्चर कैसा होता है? तो पहले हम उसकी सेल वॉल की बात करते हैं। तो Diatoms की सेल वॉल में सिलिका प्रेजेंट होता है। उसकी जो सेल वॉल है वो किसकी बनी है? सिलिका की बनी होती है। तो ये सिलिका किधर से आया? तो ये जो Diatoms होते हैं उनके अंदर सिलिसिक एसिड प्रेजेंट होता है। ये सारे सिलिसिक एसिड एक दूसरे से ज्वाइंट होते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं? पॉलीमराइजेशन। मतलब सिलिसिक एसिड एक दूसरे से बाइंड करते बहुत लंबी चेन बनाते हैं।
ऐसे, ठीक है, और वो उसको सिलिका सिंथेसाइज करते हैं इस तरीके से। नेक्स्ट है, ये जो सिलिका की बनी हुई उनकी जो सेल वॉल प्रेजेंट है, ये जो सेल वॉल है वो आसानी से डिके नहीं होती है। मतलब अगर डायटम मर जाते हैं तो उनकी जो सेल वॉल है वो बहुत सालों तक वहाँ पे अक्यूमुलेट होती जाती है सारी की सारी सेल वॉल, ठीक है, पानी के अंदर। और इसको हम क्या बोलते हैं, डाइएटमियस अर्थ या तो डाइएटोमाइट्स कहा जाता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये, डाइएटोमियस अर्थ क्या है या तो डाइएटोमाइट्स क्या है। तो Diatoms जो है उनकी सेल वॉल जो है वो सिलिका की बनी होती है। जब ये Diatoms है वो मर जाते हैं तब ये जो सेल वॉल है वो वहीं पे बहुत सालों तक पड़ी रहती है और वो जो यहाँ पे अक्यूमुलेट हो गई है सारी सेल वॉल, उनको क्या कहा जाता है, डाइएटोमियस अर्थ या तो डाइएटोमाइट्स कहा जाता है। और इसके बहुत ज़्यादा यूज़ है, ठीक है, ह्यूमन के लिए फिल्टर करने में, पॉलिशिंग में, वहाँ पे ये डाइएटोमियस अर्थ यूज़ में आती है। नेक्स्ट देखते हैं, Diatoms जो है उसकी सेल वॉल बनी कैसी होती है। तो डाइएटम की सेल वॉल जो है वो टू पीस की बनी होती है। कैसे टू पीस की, देखो इधर, ये एक पीस और ये जो है ये दूसरा पीस, तो ये दो पीस की सेल वॉल बनी होती है और उसको क्या कहा जाता है, फ्रुस्टल कहा जाता है। Diatoms की दो पीस की बनी हुई सेल वॉल होती है जिसको क्या बोला जाता है, फ्रस्टल कहा जाता है। नेक्स्ट, ये जो दो सेल वॉल जो दो पीस की बनी है वो एक दूसरे को देखो यहाँ पे क्या कर रही है, ओवरलैप करती है। तो हमको वो किसके जैसी लगती है, सोप बॉक्स जैसा स्ट्रक्चर दिखता है। अब मोस्ट इम्पोर्टेंट है, देखो ये रियल, रियल में कैसे होता है वो देखते हैं। ये जो है ये सेल वॉल है उनकी, तो ये जो अपर पार्ट है वो लार्ज है और ये जो लोअर पार्ट है वो कैसा है, स्मॉल है। तो जो लार्जर हाफ पार्ट है उसको क्या कहा जाता है, एपिथिका कहा जाता है। और जो लोअर पार्ट है, स्मॉल हाफ पार्ट है, जिसको हाइपोथिका कहा जाता है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये दो जो सेल वॉल के जो दो पीस है वो एक दूसरे से जॉइंट होते हैं किसके थ्रू, गर्डल ब्लेंड्स के थ्रू। ये देखो यहाँ पे ये जो है ये क्या है, गर्डल ब्लेंड्स है। तो हमने अभी तक क्या देखा कि जो Diatoms है उनकी सेल वॉल दो पार्ट की बनी हुई है, दो पीस की बनी है। जो स्मॉल पार्ट है, स्मॉल हाफ पार्ट है, जिसको हाइपोथिका कहा जाता है, और जो लार्ज पार्ट है उसको एपिथिका कहा जाता है। और ये जो ऊपर वाला पार्ट है और नीचे वाला पार्ट है वो किससे एक दूसरे से ज्वाइंट हुए हैं? गर्डल बैंड से एक दूसरे से ज्वाइन हुए हैं। जो Diatoms होते हैं उसके अंदर लार्ज सिंगल न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है। ओके, नेक्स्ट है Diatoms के टाइप्स देखते हैं। तो सिमेट्री के ऊपर से Diatoms के दो टाइप्स है, एक है पेनेट और दूसरा है सेंट्रिक। सिमेट्री के अकॉर्डिंग मतलब कैसे, यहाँ पे देखो दो डायग्राम दे के रखे हैं। तो यहाँ पे ये पिक्चर को देखोगे तो यहाँ पे ये जो दूसरा वाला है, यहाँ पे देखो ये सेंटर है, ये सेंटर से अगर इसको ऐसे सेक्शन में करूँ तो हर सेक्शन एक दूसरे से इक्वल बनेगा, तो इसको रेडियल सिमेट्री कहा जाता है। और ये फर्स्ट वाले को अभी देखो, इसको अगर बीच से ऐसे करते हैं, ठीक है, इसको अगर बीच से ऐसे करते हैं तो ये दो पार्ट में डिवाइड होता है और दोनों एक दूसरे के कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं, बायलेटरल सिमेट्री कहा जाता है। तो Diatoms के दो टाइप ले सकते हैं, बायलेटरल सिमेट्री वाले और एक दूसरे है रेडियल सिमेट्री वाले। जो रेडियल सिमेट्री दिखती है ऐसे Diatoms को क्या कहा जाता है, सेंट्रिक डायटम कहा जाता है। और बायलेटरल सिमेट्री दिखाने वाले Diatoms को पेनेट कहा जाता है। नेक्स्ट, Diatoms जो होते हैं वो yellowish brown to olive brown colour के बीच के होते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो मैंने अभी ही बोला कि Diatoms जो होते हैं तो Diatoms के अंदर यहाँ पे क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा। क्यों? क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। अगर फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं मतलब उसके अंदर पिगमेंट्स प्रेजेंट होंगे। तो इसके क्लोरोप्लास्ट के अंदर ये डायटम है, डायटम के अंदर क्लोरोप्लास्ट होगा और उसके अंदर पिगमेंट प्रेजेंट होंगे। तो कौन-कौन से पिगमेंट प्रेजेंट हो सकते हैं Diatoms में? Chlorophyll A, chlorophyll C, carotenoids and fucoxanthin. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि why are diatoms called golden brown algae, क्यों उनको गोल्डन ब्राउन अल्गी कहा जाता है? तो अभी हमने देखा कि उसके अंदर ये चार टाइप के पिगमेंट्स हो सकते हैं, chlorophyll A, chlorophyll C, carotenoids और फ्यूकोजेंथिन। तो अगर फ्यूकोजेंथिन जो है उसकी अमाउंट ज़्यादा है, मेजर है, तो फिर वो Diatoms कैसे कलर के दिखेंगे? गोल्डन ब्राउन कलर के दिखेंगे। तो फ्यूकोजेंथिन की ज़्यादा अमाउंट की वजह से Diatoms कैसे दिखते हैं? गोल्डन ब्राउन कलर के दिखते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो कैसे दिखते हैं, गोल्डन ब्राउन कलर के दिखते हैं। नेक्स्ट, वो अपना फूड कैसे रिजर्व करते हैं, वो अपना फूड है उसको किस फॉर्म में स्टोर करते हैं। तो Diatoms अपना जो फूड है वो ल्यूकोसिन के फॉर्म में या ऑयल के फॉर्म में स्टोर कर सकते हैं। नेक्स्ट लेते हैं Diatoms जो है उनको chief producer in the ocean, ऐसा क्यों कहा जाता है कि वो ओशियन के चीफ प्रोड्यूसर है, मेन प्रोड्यूसर है? तो उसका सिंपल सा रीज़न है कि डायटम से वो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। अगर वो फोटोसिंथेसिस करते हैं तो इसका मतलब है वो एटमॉस्फेयर से सी ओ टू एब्जॉर्ब करेंगे और वो सी ओ टू से अपनी बॉडी के अंदर ग्लूकोज या कोई पॉलीसेकेराइड बनाएंगे अपनी एनर्जी के सोर्स के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे Diatoms क्या कर रहे हैं, Diatoms फोटोसिंथेसिस करते हैं। फोटोसिंथेसिस की वजह से वो एटमॉस्फेयर के सी ओ टू को ऑर्गेनिक कार्बन में फिक्स करते हैं। ऑर्गेनिक कार्बन में फिक्स करना माने तो एटमॉस्फेयर से सी ओ टू लेके ग्लूकोज वगैरह बनाना। तो हम बोल सकते हैं कि उसने एटमॉस्फेयर के सी ओ टू को कन्वर्ट कर दिया ऑर्गेनिक कार्बन में। अब हमको नॉर्मल प्रोसीजर पता है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे प्लांट्स प्रेजेंट है, तो ये जो प्लांट्स है उसके ऊपर कोई ना कोई ऑर्गेनिज्म फीड करेगा। जैसे कि कोई ऑर्गेनिज्म ले लेते हैं कि, अ, हिरन ले लेते हैं, तो वो ये प्लांट को खाएगा, ठीक है। तो उसके अन-, उसने किसके ऊपर फीड करा, प्लांट के ऊपर फीड करा। तो सेम चीज़ है ओशियन के अंदर भी Diatoms जो है वो बहुत रैपिडली स्प्रेड हो जाते हैं और दूसरे दूसरे जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो इस डायटम के ऊपर फीड करते हैं, मतलब एज अ फूड सोर्स उनका यूज़ करते हैं। तो Diatoms जो है वो एटमॉस्फेयर से सी ओ टू लेता है, फोटोसिंथेसिस करता है, ऑर्गेनिक कार्बन बनाता है। दूसरे जो ऑर्गे-, अ, दूसरे जो ऑर्गेनिजम्स है वो ऑर्गेनिज्म इस डायटम के ऊपर फीड करते हैं। इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, चीफ प्रोड्यूसर इन ओशियन। क्यों? क्योंकि ये जो है बहुत ज़्यादा अपनी नंबरिंग बढ़ा सकते हैं और बहुत जल्दी से स्प्रेड हो सकते हैं। तो ये हमें बहुत सारा कार्बन डाइऑक्साइड फिक्स करके देते हैं। नेक्स्ट है रिप्रोडक्शन इन Diatoms. तो Diatoms जो है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी कर सकते हैं और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी करते हैं। वो बहुत साल तक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। बट यहाँ पे ध्यान से देखो, फॉर एग्जांपल इसको मैं फर्स्ट ले लेती हूँ, तो यहाँ से वो बार बार एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहा है डायटम, उसकी वजह से उसकी साइज़ कैसी हो जा रही है, स्मॉल हो जाएगी। और स्मॉल साइज़ हो जाएगी तो एक टाइम के बाद वो फंक्शन नहीं कर पाएंगे। इसकी वजह से वो क्या करते हैं, जब उनकी साइज़ बहुत छोटी हो जाती है उसके बाद वो थोड़े टाइम के लिए क्या करेंगे, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेंगे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर मेल और फीमेल होंगे, जाइगोट का फॉर्मेशन होगा और ऑक्सोस्पोर बनाएँगे, ठीक है, और फिर वापस से वो अपनी साइज जो है वो मेंटेन कर लेंगे। देखो हम हम अच्छे से समझते हैं कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे। तो ये एक डायटम है, ये फर्स्ट नंबर दिया है वो। अब देखो यहाँ पे रेड कलर, उसने ये जो है यहाँ पे अपना दूसरा सामने का सेल सेल वॉल बनाना स्टार्ट करा है। तो यहाँ पे देखो अब कितने हो गए, दो सेल वॉल बन गए हैं पूरे और दो Diatoms बन गए हैं। बार बार ऐसे वो करेंगे तो क्या होगा, बार बार वो ऐसे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेंगे तो साइज देखो कितनी हो जा रही है, छोटी हो जाएगी। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो बार बार करते हैं तो साइज कैसी हो जाती है, छोटी हो जाती है। उसने इतने लंबे टाइम तक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करा और साइज कैसी हो गई, छोटी हो गई। उसके बाद Diatoms क्या करते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, ऑक्सोस्पोर का फॉर्मेशन करते हैं और उससे अपनी साइज को क्या रखते हैं, मेंटेन रखते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं इनकी इम्पोर्टेंस क्या है Diatoms की। तो Diatoms जो है वो फोटोसिंथेसिस करते हैं। अगर वो फोटोसिंथेसिस करते हैं तो एटमॉस्फेयर के सी ओ टू को लेते हैं और एटमॉस्फेयर के अंदर ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। तो वो कितना प्रोडक्शन करते हैं, twenty percent world's photosynthetic oxygen production करते हैं। वर्ल्ड के अंदर वो कितना साल में कितना ऑक्सीजन का प्रोडक्शन देते हैं, ट्वेंटी परसेंट ऑक्सीजन सिर्फ और सिर्फ Diatoms जनरेट करते हैं। नेक्स्ट, ये जो डायटम है वो एटमॉस्फेयर से सी ओ टू लेके उसको ऑर्गेनिक कार्बन में फिक्स करते हैं, तो कितने फोर्टी परसेंट ऑर्गेनिक कार्बन में फिक्स करके देते हैं सी ओ टू को। नेक्स्ट, ये जो Diatoms है वो इंडिकेटर्स है वाटर क्वालिटी के, मतलब वो अच्छे पानी में ग्रो हो सकते हैं। अगर Diatoms ग्रो हुए हैं तो हमें उसको, उससे हम पता लगा सकते हैं कि ये पानी की क्वालिटी कैसी होगी। अभी बहुत सारी रिसर्च चल रही है ये टॉपिक के ऊपर, Diatoms के ऊपर। क्यों? क्योंकि हम एज अ बायोफ्यूल इसका यूज़ करना चाहते हैं, इसीलिए। नेक्स्ट, ये फिल्टर में, पेंट्स में, टूथपेस्ट में ये जो Diatoms है वो यूज़ होते हैं। मैंने बोला था कि डायटोमियस अर्थ, जो बचा कुचा डायटम होता है ना, Diatoms की सेल वॉल जो वो बच जाती है ना, अक्यूमुलेट होती है, तो वो कहाँ पे यूज़ आती है आगे जाके, फिल्टर, पेंट्स और टूथपेस्ट में यूज़ आती है।